गुड मॉर्निंग फ्रेंड, जय माता दी। तो आज मैं आप सभी से एक्सरसाइज से ही वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ और इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें मैं आप सभी से शेयर करने वाली हूँ, बहुत सारी जानकारी देने वाली हूँ कि कैसे मैंने अपना वेट कम किया था। बहुत छोटे छोटे टिप्स मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा और जुड़े रहिएगा मेरे साथ। तो मैं अपना एक्सरसाइज करना बिल्कुल भी नहीं भूलती हूँ और जो भी जैसे मैं बहुत टाइम ना एक्सरसाइज का वीडियो नहीं शेयर करती हूँ, क्योंकि जब भी मैं एडिट करती हूँ ना तो वीडियो थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है। तो बहुत लोग कमेंट करते हैं ना कि मतलब आप ये चीज़ गलत कर रही हैं, वो चीज़ गलत कर रही हैं, बट ऐसा नहीं है। हम लोग जब वीडियो एडिट करते हैं ना, जब जब भी कैमरा के सामने करते हैं ना एक्सरसाइज, तो थोड़ा सा एक अलग ही इम्प्रेशन होता है और फिर उसको एडिट करने के बाद ना थोड़ा सा अलग दिखने लगता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं अनुलोम विलोम, कपालभाति ये दोनों मैं डेली ही करती हूँ और बहुत टाइम से मैं करती हूँ। जो लोग भी मुझे जानते हैं वो जानते हैं कि ये मैं कुछ भी एक्सरसाइज करूँ या ना करूँ, ये दो एक्सरसाइज मैं ज़रूर कर लेती हूँ जब भी मुझे टाइम मिलता है। तो इस एक्सरसाइज को सुबह में करना है, जब भी आपके बच्चे भी हैं, छोटे हैं। अभी तो मेरे बच्चे काफ़ी छोटे हैं, बट जो बच्चे कर पाएंगे ना उनसे आप करवाइए। ये दोनों एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हर किसी के लिए ज़रूरी है, बच्चे बड़े जो नहीं भी कर मतलब बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज हार्ड वर्क नहीं कर पाते, वो ये दो एक्सरसाइज भी कर लेना तो उनसे भी उनका जो बॉडी है वो फिट रहेगा। तो यहाँ पे मैं आप सभी से ये एक बात क्लियर कर दूँ कि मैं ये वही सब चीज़ें शेयर करती हूँ जो मैं खुद अपना के अपना वेट कम की हूँ और लगातार मैं उसी जर्नी को फिर से स्टार्ट की हूँ जो मैंने पहले स्टार्ट किया था। पहले मेरे पास वीडियो नहीं था जिसके माध्यम से मैं जो भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं, दस बीस या कितने भी लोग जुड़े हों, उनको मोटिवेट कर पाऊँ। बट आज मुझे लगता है कि हाँ, मैं छोटे छोटे टिप्स देती हूँ, छोटे छोटे ट्रिक बताती हूँ। हो सकता है कि एक दो ट्रिक ही अपना के आप अपना वेट थोड़ा भी कम करते हैं ना तो मैं मुझे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, जैसा भी कमेंट करिए, पॉजिटिव निगेटिव जो भी कमेंट करिए, बट कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसा क्या मुझे करना चाहिए और कैसा वीडियो मैं आप सभी के लिए लेके आऊँ। तो सबके लिए डोसा बना था जिसमें मैंने आलू का पेस्ट डाला था, बट मैं अपने लिए बताती हूँ ना कि जो भी घर का खाना है उसको हेल्दी बनाने का कोशिश करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया था डोसा वाले पेस्ट पे, उस पर थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा करी पत्ता और एक हरा मिर्च डाल दिया। और थोड़ा सा सॉस डालने के बाद आप सोच सकते हैं कितना यम्मी ये बन के रेडी होने वाला है और कितना टेस्टी लगने वाला है। काफ़ी टेस्टी ये बना भी था, मतलब आलू से भी टेस्टी ये हम मैं बता सकती हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा मुझे। आलू के पेस्ट से भी ये टेस्टी बन के रेडी हुआ था। तो इस तरह का नाश्ता आप अपने लिए रेडी कर सकते हैं। सबके लिए हम लोग जो है वो सब आलू या फिर ये चीज़ सबके लिए तो नहीं कर पाएंगे, बट जब अपने लिए हम बनाते हैं ना तो माइंड में रहता है ना कि कितना मतलब ऑयल यूज करें थोड़ा सा कम ही यूज़ करके खुद के लिए बना लेते हैं, क्योंकि हम जब डाइट करते हैं ना तो खुद का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ देखिए मेरा नाश्ता कितना टेस्टी यम्मी यम्मी बन के रेडी हो गया है। जब मुझे टाइम नहीं होता है ना तो मैं अपने लिए अलग से कुछ नहीं बनाती हूँ ना, तो मैं रोटी भी खा लेती हूँ। और जो भी खाइए बत्तीस बार चबा के खाइए, ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर रखता है। और सुबह से मतलब रात से और सुबह का जो फास्टिंग है, जिसको हम इंटरमिटेंट फास्टिंग बोलते हैं, वो भी मेरा पंद्रह घंटे का लगभग हो जाता है। पूजा वगैरह करने के बाद मैं एक्सरसाइज करती हूँ, उसके बाद नाश्ता करती हूँ, लगभग ग्यारह बज जाता है। तो ये भी आपके वेट लॉस में ना बहुत ज़्यादा मदद करता है। ये दो तीन चीज़ें जो है ना वो आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। और मैं देखिए नाश्ता मैं खुद के लिए जब रेडी की ना, बिल्कुल भी मुझे टाइम नहीं लगा, क्योंकि मैं आलू की जगह पे वो सारी चीज़ें यूज कर ली जिस जो मेरा हेल्दी भी हो गया। तो आप इस तरह का ट्रिक अपना के आप अपने लिए ना कुछ भी हेल्दी रेडी कर सकते हैं। अगर आप चाहत रखेंगे ना तो वो काम आप कर पाएंगे। बट आप सोचेंगे कि नहीं मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मैं नहीं, एक मिनट में कुछ नहीं होता, आप एक मिनट में ये काम कर पाएंगे। और इतना यम्मी था ना, बता नहीं सकती हूँ। तो मैं मुझे तो लग रहा है कि मैं अभी लगातार ये वाला जो रेसिपी है ना वही ट्राई करने वाली हूँ अपने लिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी मुझे लगा था। और जब भी हम डोसा वगैरह का पेस्ट रेडी करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा ही हो जाता है। तो अभी बच गया था तो मैं सोची चलिए अपने लिए नाश्ता रेडी कर लेती हूँ। तो ये यम्मी यम्मी नाश्ता मैं कर रही हूँ। काफ़ी टाइम मैंने सूजी का चीला, बेसन का चीला, मूंग दाल का चीला, ये सारे चीले का रेसिपी आप सभी से शेयर की हूँ। तो
हाय फ्रेंड, जय माता दी। फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो अभी एक्सरसाइज हो गया, नाश्ता हो गया, सुबह का पूजा पाठ, अभी जैसा सावन चल रहा है तो सब कुछ हो चुका है हमारा। तो अभी ग्यारह बजने वाला है, तो ग्यारह बजे तक मेरा नाश्ता होता है। तो रात से सुबह तक का जो मेरा फास्टिंग है, इंटरमीडिएट फास्टिंग, वो भी मेरा पंद्रह घंटे का लगभग हो जाता है। तो ये भी आपको वेट लॉस में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो अभी रेडी हो गई हूँ जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, और अभी जाने वाली हूँ आराध्या को स्कूल से लाने के लिए। और डेली का ये मेरा रूटीन है, नाश्ता करके तुरंत निकल जाती हूँ। तो कुछ कुछ मैंने लंच का भी प्रिपरेशन करके रख दिया है। यहाँ पे दाल मैंने रख दिया है, बन गया है दाल बस, और एक दो सीटी आएगा उसके बाद बंद करके चली जाऊँगी। ये देखिए आलू और परवल का भुंजिया काट के रख दी हूँ। और इतना सारा वेजिटेबल किस लिए काटी हूँ, क्योंकि आज सांभर बनाने वाली हूँ। तो बैगन, परवल, भिंडी, टमाटर, जो भी मेरे पास था, नेनुआ, ये सब कुछ मैंने काट के रख दिया है। यहाँ अदरक लहसुन भी छील के रख दिया है। तो ये सा, इतना सारा काम करके जाती हूँ, तब आके फिर लंच में लगूंगी। तो दाल पहले मैं अरहर मसूर का दाल जो है वो नमक हल्दी कर डाल के बॉयल कर लेती हूँ, उसके बाद वेजिटेबल डाल के एक सीटी लगाती हूँ। नहीं तो फिर क्या होता है ना, वेजिटेबल ना बहुत ज़्यादा ये पक जाता है, उसकी वजह से टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो पहले दाल को अच्छे से पका के उसके बाद मैं उसमें डालती हूँ। और उसका सांभर बनाने वाली हूँ, भुंजिया बनाने वाली हूँ, चावल दाल, यही सब हमारा आज का लंच थाली है। तो अभी आऊँगी तब आगे का काम करूँगी, फिर आप लोग से वीडियो शेयर करूँगी। तो अभी चलती हूँ जल्दी से आराध्या को स्कूल से लेने के लिए। तो जुड़े रहिएगा इस ब्लॉग में। आप लोग को ब्लॉग कैसा लगता है ज़्यादा कमेंट करके बताइएगा। जो भी जानकारी, जैसा भी ब्लॉग आप लोग चाहते हैं मेरे से, वैसा आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं वैसा ब्लॉग बनाने का कोशिश करूँगी। I hope आप लोग इंजॉय करते होंगे। और मुझे आ, बताऊं, एक्सरसाइज और वर्क ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को, मॉर्निंग ड्रिंक ये सब चीज़ें मैं ज़्यादातर ये चीज़ें शेयर करती हूँ, आप सभी को मोटिवेट करने के लिए शेयर करती हूँ। हो सकता है कि कुछ आप लोग उससे भी <laughs> अच्छा नॉलेज रखते हो, उससे भी अच्छा एक्सरसाइज करते हो, लेकिन आप लोग को एक जरिया है जिससे मैं बताती हूँ कि ऐसे आप अपना खान पान या फिर छोटी छोटी आदतों को बदल के आप अपना वेट मैनेज कर सकते हैं। थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करिए, कोई भी एक्सरसाइज करिए जो आपको अच्छा लगे, जो आपके लिए बेस्ट हो। तो आप कुछ भी एक्सरसाइज, जो भी एक्सरसाइज है, आजकल मोबाइल इतना आसान हो गया है, कहीं से भी देख के कुछ भी एक्सरसाइज करिए, लेकिन आधे घंटे एक्सरसाइज करिए। और मॉर्निंग ड्रिंक आप जो जैसा आपको कंफर्टेबल लगता है वैसा लीजिए, जो आपको सूट करता है। किसी कोई धनिया पानी लेता है, कोई जीरा पानी लेता है, मैं सौंफ और अजवाइन पानी लेती हूँ, कभी कभी जीरा पानी भी लेती हूँ। तो जो आपको सूट करे, कुछ नहीं सूट करता है तो सिर्फ गुनगुना पानी ले सकते हैं, नींबू पानी ले सकते हैं, हनी वाटर ले सकते हैं, कुछ भी लीजिए, लेकिन लगातार आप अपने हेल्थ के प्रति जुड़े रहेंगे तो आपका वेट ज़रूर कम होगा। और मैं आपके सामने हूँ और अभी भी मेरा वेट लॉस चल रहा है, तो यही मेरा डेली का ब्लॉग भी है। तो चलिए, मेरा दाल भी हो गया है, निकलते हैं आराध्या को लेने के लिए, फिर आप लोग से मिलते हैं। जुड़े रहिएगा इस ब्लॉग में। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल में मेरे साथ जुड़ जाइएगा। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपका मेरा जो भी वीडियो मेरा आप सभी इससे मैं शेयर करूँ तुरंत आप लोग को पता चल जाए और आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से, यहाँ पे दाल भी मेरा बन गया, तो जल्दी से निकलती हूँ आराध्या को लेने के लिए, आती हूँ फिर आप लोग से मिलती हूँ। जुड़े रहिएगा इस ब्लॉग में।
तो फ्रेंड्स, स्कूल से आने के बाद यहाँ पे मेरा सांभर बन के रेडी हो गया है और ये है मेरा लंच थाली, सबका लंच हो चुका है। तो मिलती हूँ ऐसे ही नए मोटिवेशन के साथ, नए एनर्जी के साथ और नए ब्लॉग के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, अपना ध्यान रखिए। जय माता दी।